समय सभी को मिलता है ज़िंदगी बदलने के लिए, लेकिन ज़िंदगी किसी को नहीं मिलता है दोबारा समय बदलने के लिए। तो समय की कद्र कीजिए और पढ़ाई लिखाई करते रहिए लॉकडाउन के समय में। और हमारे यूट्यूब चैनल द्वारा और हमारे व्हाट्सएप क्लास द्वारा आपको सभी सब्जेक्ट का सभी विषय वस्तु आपको पढ़ाई जा रही है। सो आप लोग मेहनत करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Welcome to Gyan Deep School. Dear student, today I am going to teach you subject uh, current affairs. First of all, revision for class 3 to 8. First question, who was the chief guest of India's 70 Republic Day celebration 2019? यानी 2019 में सत्तरवां रिपब्लिक डे पर चीफ गेस्ट के रूप में कौन आए थे भारत? तो सिरिल रामफोसा, ये आ, साउथ अफ्रीका के रहने वाले थे, यानी साउथ अफ्रीका के ये प्रेसिडेंट थे। प्रेसिडेंट अभी भी हैं वही सिरिल रामफोसा, जो कि 2019 में चीफ गेस्ट के रूप में भारत आए थे। और अभी 2020 में कौन आए थे? तो जेयर बोल्सोनारो, ये ब्राज़ील के प्राइम मिनिस्टर हैं, वही भारत आए थे। लेकिन अभी 2019 का पूछा गया है तो सिरिल रामफोसा याद रखें। साउथ अफ्रीका के तीन कैपिटल हैं, प्रिटोरिया, केपटाउन और ब्लूमफोर्टेन, याद रखेंगे। कमेंट में ये लिखना है कि केपटाउन, प्रिटोरिया और ब्लूमफोर्टेन कौन क्या जुडिशियल है, कौन एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है, ये सब आपको तीनों के बारे में लिखना है कमेंट में कि कौन क्या है। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। Which state government has recently launch Madhu app for school student? School student के लिए मधु ऐप अभी हाल ही फिलहाल में कौन सा स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है? तो ये ओडिशा, ओडिशा गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है, जिसमें कि स्टूडेंट को पढ़ाई लिखाई के सारे विषय वस्तु उनको उनके वेबसाइट पर मधु ऐप पर मिल जाएंगे। चलिए ओडिशा की बात है तो यहाँ के चीफ मिनिस्टर जान जाते हैं, जान लेते हैं कौन है। Naveen Patnaik is the present chief minister of Odisha. Governor है गणेशी लाल। और टोटल डिस्ट्रिक्ट्स की बात किया जाए तो थर्टी डिस्ट्रिक्ट्स हैं उड़ीसा में। चिल्का लेक आपको याद होगा, लार्जेस्ट साल्टी वाटर्स लेक यहीं पर है, उड़ीसा में ही है। चलिए थर्ड क्वेश्चन है, who is the present chief secretary of Bihar? Bihar के प्रेजेंट में चीफ सेक्रेटरी कौन है? दीपक कुमार। फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है, which is the most watching serial in the world? यानी सबसे ज़्यादा सीरियल कौन सा अभी दुनिया में हाल ही फिलहाल में, मतलब एक रिपोर्ट आई जिसमें कि दुनिया में सबसे ज़्यादा सीरियल देखने वाला कौन सा है, तो ये आपका है रामायण। और इसके डायरेक्टर थे, क्रिएटर डायरेक्टर थे रामानंद सागर, जो ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी 1987 को इसको पूरी तरीके से बना के लॉन्च कर दिया था, तैयार कर दिया था।
मेरा दूरदर्शन मेरा विद्यालय, ये जो है programme was launched in April 2020 in Bihar of a student of which classes. यानी ये जो Bihar स्टूडेंट के लिए, Bihar में जो स्टूडेंट सब पढ़ रहे हैं उसके लिए मेरा दूरदर्शन मेरा विद्यालय प्रोग्राम जो है ये किस क्लास के स्टूडेंट के लिए लॉन्च किया गया? तो ninth and tenth, specially ninth tenth and अब जो है इस पर अलेवेंथ और ट्वेल्थ की भी पढ़ाई हो रही है, तो आप लोग अलेवेंथ ट्वेल्थ को भी ध्यान में रखेंगे। चलिए टुडे I today जो आ, आ, आज का सेशन शुरू होने वाला है वो करंट अफेयर्स पार्ट ट्वेंटी यानी बीसवां पार्ट शुरू हो रहा है। इससे पहले उन्नीस खत्म हो चुका है। चलिए आज बीस स्टार्ट करते हैं। चलिए let's start. First question है which day is celebrate world asthma दिवस, यानी वर्ल्ड अस्थमा दिवस किस डेट को मनाया जाता है? तो ये फिफ्थ मई को, यानी पाँच मई को अभी हाल फिलहाल में वर्ल्ड अस्थमा दिवस मनाया गया। इसमें अस्थमा पेशेंट के देखभाल के लिए, उसकी जागरूकता के लिए इस पर वर्क किया जाता है। सेकेंड क्वेश्चन है C R P stand for, C R P F stand for, यानी सी आर पी एफ का फुल फॉर्म पूछा जा रहा है। C stand for central, R stand for reserve, P stand for police and F stand for force. ये इसका पूरा फुल फॉर्म है central reserve police force. Chief director इनके हैं ए पी महेश्वरी, ये चीफ डायरेक्टर हैं यानी सी आर पी एफ के हेड हैं। और इसका फॉर्मेशन जो हुआ था सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स का 27 जुलाई उन्नीस सौ उनचालीस, twenty seventh July nineteen thirty nine, यानी सत्ताईस जुलाई उन्नीस सौ उनचालीस को सी आर पी एफ की स्थापना हुआ था। इसके प्रेजेंट में हेड की बात किया जाए तो ए पी माहेश्वरी है। Third question, which West Bengal shares its boundaries with how many countries, यानी वेस्ट बंगाल जो है अपना बाउंड्री कितने देशों के साथ साझा करती है, बांटती है, शेयर करती है? तो ये थ्री कंट्री कौन सा भाई देख लेते हैं, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल। बांग्लादेश की कैपिटल ढाका, भूटान थिम्पू और नेपाल का काठमांडू, याद रखेंगे। और बांग्लादेश के साथ इंडिया का सबसे ज़्यादा बॉर्डर शेयर होता है four thousand ninety six kilometre, याद रखेंगे। फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है fundamental rights in Indian constitution is taken from which country. Fundamental rights जो है, uh, ये जो हमारा है मौलिक अधिकार, ये जो है कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन में यानी संविधान में ये किस देश से लिया गया है, ये पूछा जा रहा है। तो USA, United States of America से लिया गया है। और यहाँ के प्रेसिडेंट की बात करें तो डोनाल्ड ट्रंप हैं। और आपको बता दें कि हमारा जो संविधान है, कॉन्स्टिट्यूशन है, ये दुनिया का सबसे बड़ा लिखित संविधान है, रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है, क्योंकि ये बहुत सारे देश से अलग-अलग तरह के बहुत सारे चीज़ लिए हैं आज और उसको अपने कॉन्स्टिट्यूशन में शामिल किए हैं, इसलिए इसमें बहुत ज़्यादा संविधान इसमें बहुत बड़ा है। तो ये फंडामेंटल राइट्स जो लिए हैं यूएसए से लिए हैं, याद रखेंगे।
Which country has launched a permanent residency golden card, यानी अभी कौन सा अभी हाल ही में कंट्री है जो कि परमानेंट रेसिडेंसी के लिए गोल्डन कार्ड लॉन्च किया है? तो वो है आपका UAE, United States, United Arab of Emirates, UAE stand for United Arab of Emirates, जिसकी कैपिटल अबू धाबी है और यहाँ के प्रेसिडेंट हैं खलीफा बिन जायद, जायद अल नहयान। खलीफा बिन जायद अल नहयान यहाँ के प्रेसिडेंट हैं प्रेजेंट में। आप याद रखेंगे कि ये इन्होंने अभी गोल्डन कार्ड लॉन्च किया है जो वहाँ के परमानेंट रेसिडेंसी है, जिससे कि उसको ये दिक्कत कभी नहीं होगी एनआरसी वगैरह की, जैसे हमारे देश में अभी बहुत सारे प्रॉब्लम हुई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिक्स नंबर का क्वेश्चन है, Chinese president Xi Jinping was conferred with Manas Order of the first degree, this is the highest national award of which country. ये अभी चा-, चाइनीज प्रेसिडेंट यानी शी जिनपिंग को अभी एक कंट्री के द्वारा Manas order of the first degree, ये देख रहे हैं Manas order of the first degree award दिया गया। ये पूछा जा रहा है किस कंट्री का सबसे हाईएस्ट अवार्ड है, तो ये है किर्गिस्तान। किर्गिस्तान जो एशियन कॉन्टिनेंट की एक कंट्री है, अभी वहीं का ये सबसे बड़ा अवार्ड है। किर्गिस्तान, किर्गिस्तान की बात करें तो इसका कैपिटल बिश्केक है। और प्रेसिडेंट की बात करेंगे तो सोरोनबे जीवन बेकोव है, सोरोनबे जीवन बेकोव है, आप इसको याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन्थ नंबर का क्वेश्चन है, article 370 is defined under which part of Indian constitution, यानी आर्टिकल 370 जो है ये डिफाइन किया गया है किस पार्ट के अंदर। हमारे संविधान में ट्वेंटी टू पार्ट हैं, उसमें से ये पूछा जा रहा है कि कौन से भाग में ये शामिल किया गया, तो पार्ट 21 यानी भाग 21 में शामिल किया गया है। इसी में इसके बारे में डिफाइन किया गया है 370, और अभी धारा 370 यानी आर्टिकल 370 को हटा दिया गया है। ये जम्मू कश्मीर में लगा हुआ था, जिसमें कि हमारे भारत के बहुत सारे नियम रूल संविधान काम वहाँ पे नहीं करते थे, क्योंकि इसको एक विशेष राज्य का स्पेशल स्टेट का दर्जा मिला था, जिसमें कि ये 370 के तहत ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के समय से ही चलते आ रहे थे, जबकि वो फर्स्ट प्रेसिडेंट थे उसी समय से। अभी हाल ही फिलहाल में इसको ख़त्म किया गया है, 370 एक्ट आर्टिकल ख़त्म कर दिया गया है। और ये लगा हुआ था जम्मू कश्मीर में, और जम्मू कश्मीर को अभी स्टेट था वो अभी यूनियन टेरिटरीज बना दिया गया है। जम्मू कश्मीर से दो अलग-अलग यूनियन टेरिटरीज बने हैं, एक जम्मू कश्मीर और एक लद्दाख। जम्मू कश्मीर की बात करते हैं तो यहाँ पे लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है वो गिरीश चंद्र मुर्मू है, और लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है वो राधा कृष्ण माथुर है। और याद रखेंगे इसमें दो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं जम्मू कश्मीर और लद्दाख में। तो लद्दाख की राधा कृष्ण माथुर है और जम्मू कश्मीर का लेफ्टिनेंट गवर्नर आपको लिख दिए हैं गिरीश चंद्र मुर्मू।
चलिए एट नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। Who is the author of the book target three billion? ये जो ऑथर, ये बुक का ऑथर पूछा जा रहा है कौन है टारगेट थ्री बिलियन का? A P J Abdul Kalam and Srijan Pal Singh. अब ये दोनों जो हैं ये, ये ऑथर हैं ये बुक के। आपको बता दें कि ये जो दोनों ये इस बुक में डॉक्टर अब्दुल कलाम द्वारा अब्दुल कलाम जी द्वारा लिखा गया बहुत मतलब बताया गया बहुत सारा चीज़ का जिक्र है, जिसमें कि मेनली उनके कुछ कुछ अपना ये अपना शेयर किए हैं, मतलब बहुत सारी बातें जो हैं अपना शेयर किए हैं और गरीबों के ऊपर ये बहुत सारी चीज़ इसमें लिखा गया है। मिसाइल वगैरह के बारे में थोड़ा सा लिखा गया है और हमारे देश का किस तरह से ये चल रहा है वो लिखा, मतलब व्यवस्था किस तरह से है। इसमें सृजन पाल सिंह जो है इनके इसमें जो है ये जो बताया गया है doctor A P J Abdul Kalam और सृजन पाल सिंह के बारे में, तो सृजन पाल सिंह जो थे ये इनको मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया गया था डॉक्टर कलाम के का, का। तो मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया था और चेयरपर्सन बनाया गया था डॉक्टर कलाम का। और इसमें ही मतलब इसके बारे में ज़्यादातर यानी कलाम फाउंडेशन के डायरेक्टर इनको बना दिया गया था कुछ देर के लिए। और ये प्रोफेशन से ऑथर थे। कौन? ये डॉक्टर सृजन पाल सिंह ये ऑथर थे और एस पी ये पब्लिक स्पीकर थे, सोशल इंटरप्रेन्योर और इंजीनियर भी थे, जो कि इनसे घटी घटनाओं को और इनके बारे में बहुत अच्छे विस्तार से इनकी पॉलिसी, इकोनॉमिक और इनके एडवाइज़र, ये सृजन पाल सिंह इसके फॉर्मर एडवाइज़र भी रह चुके थे टेक्नोलॉजी एंड पॉलिसी अफेयर्स के, ये आ, आ, इनके एडवाइज़र थे। तो एडवाइज़र रहने के साथ साथ ये एक ऑथर थे जिन्होंने कि doctor A P J Abdul Kalam और दोनों मिल के इन्होंने ये इनका बुक का जो नाम लिखा गया है टारगेट थ्री बिलियन को इसको लॉन्च किया गया, इसको लिखा गया। और इसमें इसके बहुत सारे इसमें बहुत सारे इसमें रहस्य इनका है। इन, इनके पढ़ने के बाद आपको बहुत सारे आइडियाज़ आएंगे। Doctor A P J Abdul Kalam किस तरह से रहते थे, कैसा व्यवहार था उनका, किस तरह से वर्क करते थे। चलिए अब नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन है, which is the highest civilian award, और ये अलेवेंथ प्रेसिडेंट थे। कौन? ये doctor A P J Abdul Kalam eleventh president थे। आ, ये याद रखेंगे। ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई को ये प्रेसिडेंट बने थे। Twenty fifth July two thousand two से लेके टू थाउजेंड सेवन तक ये प्रेसिडेंट रह चुके हैं।
चलिए नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन है which is the highest civilian award of USA United States of America का सबसे बड़ा हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड क्या है? तो the Presidential Medal of the Freedom and the Congressional Congressional Gold Medal ये यहाँ का सबसे हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, आप इसको याद रखेंगे। अगर यूएसए की बात किया जाए तो इसका कैपिटल वाशिंगटन डीसी है और यहाँ के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप है। टेंथ नंबर का क्वेश्चन है When was the Pulitzer Prize established यानी पुलित्जर अवार्ड जो है ये कब स्थापित किया गया? तो 1917 यानी 1917 1917 में ही ये ये पुलित्जर प्राइज जो है ये पत्रकारिता के लिए सबसे बड़ा अवार्ड दिया जाता है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के लिए। तो आप याद रखेंगे दुनिया में सबसे ज़्यादा जो पत्रकारिता का सबसे बड़ा प्राइज है वो पुलित्जर प्राइज है और ये इसको अमेरिका के द्वारा दिया जाता है यूएसए के द्वारा। ये दस क्वेश्चन जो था आज आपके लिए था वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। सो आप इसको नोट डाउन कर लें और याद कर लें अच्छे से। टुडेज वर्क फॉर यू आपको आज घर के लिए कुछ वर्क दिया जाता है। ये फाइव क्वेश्चन है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको अच्छे से याद कर लें। Gogabil Lake is located in which district of Bihar. Second question है where is Shaheed Khudiram Bose Central Jail located in Bihar. Bihar में किस जगह पर खुदीराम बोस का सेंट्रल जेल लोकेटेड है? थर्ड क्वेश्चन है which state has extend its curfew till May seventeen यानी कौन सा स्टेट है जो अभी Curfew को सत्रह मई तक बढ़ा दिया गया है, बढ़ा दिया है। और फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है which states black rice has received GI tag किस स्टेट के Black Rice को GI Tag दिया है जियोग्राफिकल इंडिकेशन। और फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है, पांचवा नंबर है which person is known as Dolphin Man of India यानी Dolphin Man of India किस पर्सन को कहा जाता है इंडिया के। ये पांच क्वेश्चन आपके लिए है। बहुत सारे बच्चे देखते हैं कि एक दो बच्चे व्हाट्सएप पे आज जवाब दिए हैं, जैसा कि अभिजीत कुमार है, उसके बाद अल्ताफुल हक है, ये सब व्हाट्सएप पे जवाब दिए हैं। और दो बच्चे हैं जो कि जियान अमीन और निधि कुमारी, ये सब कमेंट में जवाब लिखे हैं। तो very very well done, so proud, I am proud of I am proud of you. इसी तरह आप लोग मेहनत करते रहें और आगे बढ़ते रहें। आ, कुछ ही बच्चे हैं जो कि मेहनत कर रहे हैं, हम जान रहे हैं। कुछ बच्चे हैं जो कि इग्नोर कर रहे हैं, ध्यान नहीं दे रहे हैं, लेकिन उनके लिए ये बहुत ही नुकसान होने वाली है, चाहे वो अभी हो या बाद में हो। लॉकडाउन के समय में आप लोग मेहनत नहीं कर रहे हैं तो आप समझ सकते हैं कि आप क्या कर रहे होंगे अभी घर पे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए Current Affairs के साथ। आप लोग घर में रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Take care, good bye.